बच्चों, Haryana state board of technical education के जो एग्ज़ाम चल रही हैं, उनमें वार्निंग का जो इश्यू था, बच्चों को पाँच वार्निंग जो मिलती थी, उनका जो इश्यू था वो लगभग हमने लास्ट वीडियो में जो स्टेप्स बताए, उनसे 90 परसेंट बच्चों का सॉल्व हो चुका है और अब उनको कोई भी वार्निंग नहीं मिल रही है। उनके एग्ज़ाम अच्छे से हो रहे हैं, लेकिन कुछ बच्चों को अभी भी वार्निंग आ रही है। उन सभी का फीडबैक और उन सभी की टेक्निकली समझने के बाद जो आप पता लगा है, जो आज आपको समझना है वो बात क्या है कि जो आज मेन इंपॉर्टेंट बात सामने निकल के आई है वो ये आई है कि दूसरे की गलती पर भी आपको वार्निंग मिल सकती है। इस चीज को ध्यान से समझें कि दूसरे की गलती पर भी आपको वार्निंग मिल सकती है। हो सकता है कि आपने गलती ना की हो, लेकिन वार्निंग मिल सकती है क्योंकि गलती किसी और ने की है। अब उस चीज को समझना है कि ये गलती किसी और ने कैसे की है। तो प्यारे बच्चों, जो हमने बताया था आपको कि आपको क्या करना है कि फ़ोन का कैमरा और माइक्रोफोन चालू रखें। पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आज बच्चों को वार्निंग इश्यू हुई है वो पॉइंट नंबर टू को समझो। पॉइंट नंबर टू को समझो कि पेपर के समय सात जगह पर बैठें, क्योंकि जो वार्निंग इश्यू हुई है वो कुछ वार्निंग इस पॉइंट पे मिली है कि वो पीसफुल प्लेस पे नहीं बैठे हुए थे, कैमरे के सामने दूसरा नहीं आना चाहिए। सारी चीज़ें बिल्कुल सेम है, वही स्टेप्स आपको सारी बातें दोबारा से बताने की मुझे नहीं लगता कि जरूरत है कि दोबारा से बातें बताई जाए, लेकिन जो बात आज नई निकल के आई है कि दूसरे की गलती पर भी कैसे आपको वार्निंग मिल सकती है, इस चीज़ को समझिए। मान लीजिए एक चीज़ आप थोड़ा ध्यान रखें, जिस रूम में आप बैठे हैं उसका फैन भी बंद रखें, क्योंकि फैन की जो एयर है वो वाइब्रेट होती है और वो भी साउंड में आपकी रिकॉर्ड हो सकती है। तो इसलिए थोड़ी देर के लिए 40 से 45 50 मिनट का जो आपका एग्जाम टाइम है उसके लिए बिल्कुल फैन वैन को बंद करके आराम से बैठे। दूसरे की गलती का मतलब कैसे कि आप किसी रूम के अंदर बैठे हुए और बाहर रूम के, आपके घर में, आपके पड़ोस में या दूसरे रूम में आपके में कि कोई म्यूजिक सिस्टम चल रहा है, किसी तरह की आवाज़ हो रही है और वो आवाज़ आपके कानों तक आ रही है, वो आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, तो अब इस चीज़ को समझो कि आपको जब आवाज़ सुनाई दे सकती है तो वो सिस्टम को भी सुनाई देगी। अब आप बिल्कुल शांत बैठे थे, आप बिल्कुल नहीं बोले, लेकिन आप तक जब आवाज़ सुनाई दी वो सिस्टम तो को भी सुनाई देगी, और जब सिस्टम को वो आवाज़ सुनाई देगी तो वो डिस्टरबेंस क्रिएट करेगी और आपको वार्निंग इश्यू हो सकती है। मैं ये कह रहा हूं कि आपको वार्निंग इश्यू हो सकती है, इस चीज का भी ध्यान रखें। अब देखिए, आपने कोई गलती नहीं की, मैं नहीं कह रहा आपने गलती की, आपने कोई गलती नहीं की, आप बिल्कुल शांत बैठे थे, आपका फोन जो था वो स्टैंडिंग पोजीशन में था और आपके कैमरे के सामने कोई नहीं आया, लेकिन बाहर से जो साउंड आई, जो बाहर से साउंड आई, मान लो किसी ने रूम का दरवाजा जोर से खोला या जोर से बंद किया तो वो आवाज भी हुई, वो आवाज, आवाज भी रिकॉर्ड होगी। तो इस तरह से दूसरे की जो गलती है, अब ये आपने गलती नहीं की, लेकिन दूसरे कैंडिडेट ने, किसी ने, आपके फैमिली मेंबर्स ने, आपके रिलेटिव ने, आपके आस पड़ोस में कोई बात चली, या आपका मकान ऐसी जगह पे जहां पे बाहर की तरफ बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, वो आवाज़ आप तक सुनाई दे रही है। जब वो आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो आपके सिस्टम तक भी वो आवाज़ पहुंच रही है। इस चीज़ का थोड़ा आप ध्यान रखें कि जो आज बच्चों को वार्निंग इशू हुई है साउंड रिलेटेड, उनमें उनकी गलती ना होते हुए भी दूसरे की गलती पे भी कई बार वार्निंग मिली है। इस चीज को भी आप ध्यान में रखें। एक जो दूसरा क्वेश्चन वो ये था कि पासिंग मार्क्स कितने होंगे। तो बेटा बोर्ड ने कहा था कि जितने नंबर का आपका स्टडी स्कीम का पेपर होता है, इस पेपर को उसके प्रोपोर्शनल किया जाएगा। तो अगर आपका पेपर 100 नंबर का होता था तो यहाँ पे 50 का हो रहा है, तो इसको प्रोपोर्शनल करने के लिए इसको डबल करना पड़ेगा, तो मैक्सिमम मार्क्स इसको डबल किया जाएगा। तो मैक्सिमम मार्क को डबल करेंगे तो आप जो मार्क्स अचीव इसमें करोगे उसको भी डबल किया जाएगा। देखो कोई क्राइटेरिया बोर्ड ने अभी डिफाइन नहीं किया था कि कितने परसेंट मार्क्स वाले बच्चों को पास माना जाएगा। तो हम अगर पुराने क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग समझें तो 33% वाला पास होता था, तो उसके अकॉर्डिंग 17 से 18 क्वेश्चंस जो बच्चा करेगा, क्योंकि 17 क्वेश्चंस करोगे तो आपके 34 के अराउंड मार्क्स बनेंगे, तो 17-18 क्वेश्चंस करने वाला बच्चा पास हो जाएगा। तो इसलिए आप कोशिश करें कि 20 से 25 क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही हों और जल्दी से जल्दी कोशिश करें कि आप 20 से 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें। उसके बाद टाइम देखो, अटेम्प्ट आपको पूरे करने, लेकिन 20 से 25 वो करें जो आपको अच्छे से आते हों और जिनमें टाइम कम लगे, जिनमें टाइम कम लगे, ताकि दूसरे क्वेश्चंस के लिए आपके पास टाइम भी काफ़ी रहे। तो आपकी इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। जो आपका एक क्वेश्चन आ रहा था हमारे कमेंट बॉक्स में कि सर पासिंग मार्क्स क्या है, तो बेटे पासिंग मार्क्स इस तरह से कैलकुलेट आपके होंगे। और जो वार्निंग आज आपको मिल रही थी, क्योंकि पाँच वार्निंग के बाद एग्जाम ऑटोमेटिक सबमिट हो रहा है और एग्जाम का टाइम 45 मिनट है, ये आपको ध्यान रखना। अब ये आप देखो, अब कोई बच्चा ये सोचता है कि जी मैंने एक बजे लॉगिन किया, मेरा दो बजे सबमिट क्यों नहीं हुआ? तो बेटा जिस टाइम आपका एग्जाम शुरू होगा उस टाइम से 45 मिनट बाद ऑटोमेटिक आपका एग्जाम सबमिट हो जाएगा। इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम को अच्छे से दीजिए। अगर किसी एक दो बच्चे को आज वार्निंग आई है तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें, सभी के एग्जाम ठीक चल रहे हैं, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही है। देखिए सिस्टम थोड़ा बदला है तो थोड़ी प्रॉब्लम्स कई बार स्टार्टिंग में होती है, धीरे धीरे सब अच्छा हुआ है। मॉक टेस्ट में प्रॉब्लम ज़्यादा हुई थी, अब प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया गया है और बहुत सारे बच्चे अच्छे से अपना एग्जाम दे पा रही हैं। तो जो चीज़ें आज बताई जा रही है इनको भी फॉलो अप करते हुए अपनी वार्निंग इशू को सॉल्व करें। Best of luck.